नमश्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जैसा कि हमने पिछली बार कहा था जब हमने एक एट लेक्ड वीडियो रूल आउट किया था हमने कहा था कि हम आपको लाइव मार्केट के दौरान भी ऑप्शिन्स मॉड्यूल के एक्स्पीरियंस को शेर करेंग अगर आप खाली ऑप्शिन्स मॉल्टि लेक्ड यूज करने वाले हैं तो आप सेटिंग्स में जाके अपिएरेंस में जाके आप वो सारी चीज़े अंटिक कर दीजे जो आपको रिक्वार्मेंट है बस आपको रिक्वार्मेंट होगी मेरे साब से पोजिशन्स एन ट्री है ठीक है तो यूजर अकाउंट आपने अड़ कर लिए स्ट्राटेजी टाग आपने बना लिया मान लिजे डीफॉल्ट के अंडर आपको फायर करना अगर आपको मॉल्टिपल अकाउंट में फायर करना है तो आप इस तरीके से बस टिक कर देंगे और ओके करके यहां पर और 14 अक्टूबर के एकस्पायरी लेडी मैंने शॉट स्ट्राटल जो की समझ लीजेगी सबसादा चर्चित सबसादा इस्तमाल कर रहे है जाने वाला एक ऑप्शिंस मॉड्यूल है यह ऑप्शिंस स्ट्राटेजी कही है उसे तो मैंने स्ट्राटल से लिए मैंने स्ट्राइक सेलेक्शन रिलेटिव रखा हुआ है क्योंकि आज हम यहां पर हाइलाइट करेंगे आपको की री एक्जिकूशन किस प्रकार से होते हैं और हमने वेट एंट्रेड नहीं डिफैंड किया हुआ है हम कर देते हैं उसे वन परसेंट अगर हमें करना है तो अगर हम को किसी भी प्रकार की साहता की जरूत हो तो देखिए आप हमें इमेल कर सकते हैं डेफिनेटली आपकी हिल्प करेंगे ठीक है आप माउस हर एक जगे पर हर एक हैडर पर ले जा सकते है तो आपको अपने आप में डीटेल एक्समेंशन मिलेगा और ज्यादा इंड़त के भल है प्रोफेशनल ट्रेडर्स की मदद करने के लिए जैसा कि आप सब जानती है कि आल को वापस्ट ऑक्सव है पन अफ ती मोस्ट एडवांस वान अफ दी मोस्ट फास्टेस एक्जिकेशन प्लाटफॉर्म तो आप इसे बिल्कुल एक्स्ट्रोर करें डाउनलोड करें और फिर चुनाओ करें ठीक है तो यहां पर पोर्टफोलिय एक्जीकुशन मोड में स्टार्ट टाइम ले रहा हूं अगर मैं अंडरलाइंग लेवल या उस पर जाना चाहता हूं तो बिल्कुल पर आज का मेरा उद्देश जो है वो देखाने का सिंपल है तो मैं इसको स्र स्टाइडल ठीक है तो हमें नेगेटिव में जाना होगा अंडरलाइंग अगर 30 पॉइंट्स मूव होता है या मैं इसे थोड़ा सा और शॉट कर देता हूं 20 कर देता हूं और टार्गेट री एक्जीक्यूट ठीक है और स्टॉप लॉस भी री एक्जीक्यूट कर देते है ठीक है ना तो मैंने स्टॉप लॉस को दे दिया है पॉजिटिव में 20 एंड मैंने इसल का वेट सेकंड्स दे दिया फाइफ एक्शली वो निकाल देता हूं यह फ्री ट्रेड कंट्रोल करने के लिए दिए गया गया दोस्तों कई पर क्या हो जाता है कि ट्रेड्स विग बे होने के बाद भी अगर वो उसके नीचे फिर भी मेंटेंट रहा तो दिन डिफिनेटली वो इमीचिटली स्ट्राइक कर देगा तो हम स्टॉप लॉस पर भी 20 पॉइंट्स का री एक्जिगूशन दे रहे हैं रिमार्स में डाल दिया है जो हमें डालना जो भी हमारे नोट् नहीं है तो यह स्ट करता हूँ एक है तो आप देखेंगे कि किस तरीके से मैं इसे यहां पर इनेट चल रहे है पिरे चल रहे है तो मैं अगर चाहूं इसे एडिट करना तो मैं इसको रणिंग मार्केट में भी माइनस टेन एंड प्लस टेन कर सकता हूं और सेफ पोटफुलियो कर सकता हूं ठीक है तो यह आटमाटिकली उस चीज को इमिजेटली सेफ करके इंप्लाई भी कर लेता है तो आप ऐसे जितनी मर्जी स्ट्राटेजी चाहें उतनी मर्जी बना सकते हैं ठीक है नब तो अब यहां पर स्टार्ट टाइम ले लेते हैं रन ओन डेज हमने से लिक कर लिए हमने बाकी फिल्ट्स फिलाल के लिए हमने छोड़ रखी है ठीक है आर सी टू के नाम से एक स्ट्राटेजी बना ली और यहां पे अपकी बार में टार्गेट प्रॉफिट वेसिस पर दे रहा हू हम लॉट साइज यह तो बना सकते हैं बिल्कुल यहां पर इस केस में हम दो-दो लॉट कर देंगे ठीक है और इसको सेफ कर देंगे तो वेट वाइल चेकिंग फॉर प्रीमियम आपको लिखके आ जाता है और उसके बाद वो उसे सेफ कर देता है आपको बस करना यह है एने 2 का भी auto re-execution हो रहा है तो इस तरीके से अब यह दिन भर क्योंकि अब कहीं ना कहीं वैंग निफ्टी के prices में definitely कुछ movement आ रही है कहीं पर जहां पर हमारे option strikes में particular respective movement हमें देखने मिल रही है तो वहां पर re-execution इतना fast होता है तो यह RC1 का re-execution है and RC2 का re-execution है ठीक है RC2 व आते जादा होनी थी क्योंकि मैंने सिर्फ 10 पॉइंट का profit दिया हुआ है मापने 50 पॉइंट का ठीक है तो आप देख रहें कि जब तक हम बात कर रहे हैं तब तक हमारे straddle continuously fire हो करके अगर हम MTM की ओर चले और MTM देखते हैं तो यह हमारा कुछ MTM चल रहा है overall पे ठीक है तो continuous looping strategy भी आप बड़े अराम से create कर सकते हैं ठीक है तो बहुत ही simple way में आपके bridge ने आपको संभाला हुआ है हर तरीके से आपके पास multiple avenues है यानि कि अगर आप re-execution ना चाहते for example अगर मैं नया एक portfolio बनाना जाता हूँ या मैं इसी को edit कर लेता हूँ for example तो वहाँ पे re-execution के अलावा मैं कोई particular portfolio square of करना चाहता हूँ तो मैं वह भी कर सकता हूँ free के से re-execution का काम होता है ठीक है न तो बहुत ही simple way में हमने देखा कि अब हम बैठे वे और हमारी strategies work कर रही है आपके सामने life मैंने दो strategy बनाई थी और मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ बिना किसी system के system is managing my strad triangles and strangles of nifty and bank nifty मेरे defined condition पर तो मुझे कुछ करना नहीं है अगर मेरी सब strategy सब कुछ clear है settings सब कुछ clear है तो आप बिल्कुल अराम से manage करें आपको कोई दिक्कत ही का है और जितनी मर्जी option strategy बनाई है यह re-execution भी आप देख रहे 11 बार हो चुका है क्योंकि मैंने उसको open loop पर डा ला हुआ है आप जितनी बार चाहे यानि चाहे वो 50 बार भी fire होंगी तो बिल्कुल होंगी तो यही तो हमारी खासियत है सबसे जादा advanced features at the most economical cost in the country that is what algobaba is known for that is what stocks is all about and it is one of the most fastest execution platform तो उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और चैनल को जब्सक्राइब करें क्यो और वहीं पर आपको इस तरीके के helpful videos मिलते रहेंगे तो आशा करते हैं कि आप हमसे जुड़ेंगे and algobaba family में welcome है आपका तो thank you guys